हेलो गाइस, आपका स्वागत है मेरे चैनल EduLuminescence पर। आज मैं आप सभी के सामने लेकर आई हूँ NSAIDs classification की एक ट्रिक। यूँ तो ये क्लासिफिकेशन थोड़ा सा टफ पड़ता है, तो मैंने सोचा क्यों ना एक ट्रिक बनाएँ और इसे ईजिली याद कर लें। तो सबसे पहले सवाल उठता है कि ये NSAIDs क्या होते हैं। NSAIDs क्या होते हैं? Non steroidal anti inflammatory drugs होती हैं। ऐसी ड्रग्स जो कि स्टेरॉयडल नेचर की नहीं है लेकिन एंटी इन्फ्लामेटरी हैं और ये एनाल्जेसिक्स की तरह यूज़ की जाती हैं और कुछ कुछ इनमें से एंटीपायरेटिक्स की तरह भी यूज़ की जा सकती हैं। तो इनमें से कई जो जिनसे आप बहुत अच्छी तरह से फैमिलियर होंगे, जैसे कि ibuprofen हो गया, paracetamol हो गया, aspirin हो गया, निमेसुलाइड हो गया, ये सारी जो है हमें बहुत अच्छे से पता है। इवन जो फार्मेसी नहीं भी पढ़ रहे हैं उन लोगों को भी ये सब पता होता है क्योंकि ये ओवर द काउंटर ड्रग्स हैं। तो अब हमें बात करनी है कि हमने इसको याद कैसे करना है। ये बहुत ही इजी सा क्लासिफिकेशन है जो आपको फटाक से याद हो जाएगा, बस आपको एक स्टोरी याद रखनी है। अब हम बात करते हैं कि ये स्टोरी क्या है। समझ लीजिए ये स्टोरी है एक आंटी जी के बारे में। ये आंटी जी हैं कौन? ये हमारी एक फ्रेंड समझ लीजिए, सपोज कीजिए हमारी एक फ्रेंड है जिसका नाम है नौरा। तो नौरा की ये सासू माँ है जो आपको अभी स्क्रीन पर दिख रही हैं। ये बहुत ही भुक्कड़ और पेटू किस्म की लेडी हैं और इन्होंने एक दिन बड़े चाव से ढाई किलो मफ़िन्स खा लिए। मतलब क्योंकि ये बहुत पेटू हैं तो इन्होंने ढाई किलो मफ़िन्स खा लिए। अब सीधी सी बात है, इतना मीठा एक साथ कोई खाएगा तो उसके साथ क्या होगा, उसका तो पेट ख़राब हो जाएगा, है ना। तो उनका पेट ख़राब हो गया, उनकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई, उनको फ़ीवर भी आ गया। तो अब जब उनको फ़ीवर आया तो कोई कहाँ जाएगा, हॉस्पिटल दौड़ेगा, क्योंकि वो इंदौर की रहने वाली थी। तो वो इंदौर के ही एक हॉस्पिटल जिसका नाम था इंदुमती हॉस्पिटल, वहाँ गई, फिर वहाँ उनको ट्रीटमेंट मिला और वो एकदम ठीक हो गई। सुनने में आपको थोड़ी वियर्ड लगी होगी और बचकानी भी लगी होगी, लेकिन यही जो वो ट्रिक है जिससे हम NSAIDs की फर्स्ट क्लास के सभी ड्रग्स को याद करेंगे। अभी हम सिर्फ फर्स्ट क्लास से कर रहे हैं क्योंकि इसमें टोटल चार क्लासेस हैं। तो जो फर्स्ट क्लास होगी वो हम यहाँ पर कंप्लीट कर लेंगे और बाकी की जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो अब ये जो मैंने कहानी आपको सुनाई, देखते हैं उसको, उससे रिलेटेड, उसको रिलेट करके हम ट्रिक कैसे याद कर रहे हैं, पूरा क्लासिफिकेशन उससे कैसे याद कर रहे हैं। तो ये है हमारा ट्रिक सामने। यहाँ पर आपको एक साइड दिख रहा होगा ट्रिक और एक साइड दिख रही होगी क्लास। तो यहाँ पर जो मैंने रेड रेड लेटर्स में लिखा हुआ है वो आपकी ट्रिक से बनेंगे आपकी ड्रग के नाम। जैसे कि फर्स्ट में मैंने लिखा ए, ए में मैंने लिखा है नौरा की। नौरा के एन ओ से बना फर्स्ट क्लास जिसका नाम है नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर्स, ठीक है।
फिर मतलब जो ए है, ए में फर्स्ट क्लास होगी, सब क्लास, जिसको हम बोलेंगे सैलिसिलेट। सैलिसिलेट से क्या बना, मतलब नौरा की सास, सास का एस ए इज सैलिसिलेट्स और A S is for aspirin. तो ये क्या हो गया, नौरा की सास से बन गया आपका नॉन सेलेक्टिव कॉक्स इनहिबिटर और सैलिसिलेट्स और aspirin. फिर नेक्स्ट आता है सेकंड, तो नौरा की सास है कैसी, बहुत ही पेटू और कितनी भुक्कड़। तो पेटू के पी से बना प्रोपियोनिक एसिड डेरिवेटिव्स, इसके अंदर आती हैं कीटोप्रोफेन जो कि बना कितने के केट से, और ना से बना नेप्रोक्सेन, और भुक्कड़ के बी यू से बना ibuprofen, क्योंकि बी यू इसमें भी है और बी यू इसमें भी है, ठीक है। यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक्स जानबूझ के की गई हैं, तो प्लीज़ कमेंट्स में मुझे इस तरह से कोई ना बोले कि आपने फलाना फलाना स्पेलिंग गलत लिखी है, बट वो एक्चुअली इंटेंशनली लिखी गई है। तो अब नेक्स्ट जो है थर्ड, एक बार, तो एक के ए से बना एंथ्रेनिलिक एसिड डेरिवेटिव। एक बार उन्होंने क्या किया, मफिन्स खा लिए, मफिन से बना मेफेनामिक एसिड, और मफिन कैसे खा लिए, वो भी अकेले अकेले, तो अकेले अकेले से क्या बना, अराइल एसिटिक एसिड डेरिवेटिव्स। अकेले अकेले वो भी कितने, पूरे ढाई किलो, ढाई किलो साउंड्स लाइक डाइक्लो, तो ढाई किलो से बना आपका डाइक्लोफेनिक, और डाइक्लोफेनिक के साथ एसिक्लोफेनिक आप यूं ही याद कर सकते हैं। तो अब उन्होंने क्या किया, ढाई किलो मफिन्स खा लिए, तो तो के में जो ओ आया उससे ओ से क्या बना, ऑक्सीकेम डेरिवेटिव्स। तो उनको क्या हो गया, पायरेक्सिया हो गया। पायरेक्सिया क्या स्पेलिंग आमतौर पर होती है, मतलब मेनली होती है पी वाई, बट यहाँ पे हमने लिखी है पी आई ताकि हमको अपना ड्रग याद हो जाए। तो पायरेक्सिया से बना पायरोक्सिकेम। फिर इसके बाद नेक्स्ट पायरेक्सिया हो गया, और फिर क्या हुआ, उनका पेट भी बहुत ख़राब हो गया। तो फिर इसके पी से बना आपका पायरोलो, और पेट से बना पायरोल, पायरोलो पायरोल डेरिवेटिव्स, और पेट हो गया कितना ख़राब, कितना से बना आपका कीटोरोलैक। अब पेट कितना ख़राब हो गया, अब उनको क्या करेंगे, हॉस्पिटल लेके जाएंगे। तो अब उनको हमने क्या किया, इंदौर के इंदुमती हॉस्पिटल में ले गए। इंदौर से बना इंडोल डेरिवेटिव और इंदुमती से बना इंडो इंडोमेथासिन। फिर इसके बाद में लास्ट फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने ट्रीटमेंट लिया और वो परफेक्ट हो गई, मतलब ठीक हो गई। तो फिर से बना आपका पायराजोलोन डेरिवेटिव्स, और से बना आपका ऑक्सीफेन ब्यूटाजी ब्यूटाजोन, और लास्ट परफेक्ट से बना आपका फिनाइल ब्यूटाजोन। तो ये हुआ NSAIDs के क्लासिफिकेशन की फर्स्ट क्लास की सारे ड्रग्स जो आमतौर पर कठिन लगती हैं, तो मुझे लगता है कि इसको आप एक बार और अच्छे से पढ़ेंगे, एक बार बिन देखे सोच के बोल कर देखेंगे तो मुझे लगता है कि आपको इसके ज़्यादातर एग्जाम्पल्स अच्छे से याद हो जाएंगे। और अगर आपको आगे जो बचा हुआ क्लासिफिकेशन है वो भी अच्छे से ऐसे ही रटना है, याद करना है, तो आप मेरे चैनल पे जुड़ जाइए, मुझे सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, और अगर पसंद नहीं भी आई हो तो मुझे कमेंट में बताइए कि इसमें आपको क्या ख़राब लगा, तो हो सकता है आगे जाके मैं उसको इम्प्रूव करूं। तो आपके सजेशंस भी आप लिख सकते हैं, और आपको अगर कोई हेल्प चाहिए स्टडीज़ में तो वो भी नीचे लिख सकते हैं। मैं हमेशा अपने स्टूडेंट्स के सारे डाउट्स क्लियर करने की कोशिश करती हूँ। तो अगर आपको ऐसी ही और वीडियोस देखना है तो जुड़े रहिए मेरे साथ मेरे चैनल पर, जिसका नाम है EduLuminescence. Thanks for watching, bye bye.